पुलिस कीज कदर वसूली पर उतर आए है उसकी बानगी सक्ती में सामने आई है सक्ती ठाने में पदस्त आररक्षकों पर 17,000 वसूली का आरोप लगा है फिरित ने हज़ीओ पि और हज़ी से लिखिश्पी सिकायत की है और कारवाई की मांग की है सक्ति HGOP तस्लीम आरिप ने जाच कर कारवाई की बात कही है दरसल रिक्सा चालक जैप्रकास रात्रे ने पीने के लिए घर में एक पवसराब रखा था सक्ति थाने के आरक्षक सिविल ड्रेस में पहुँचे थे और जैप्रकास के घर में घुझ गये थे घर में पीने के लिए रखी एक पवसराब को जबत किया था और जैप्रकास रात्रे को थाने ले आये थे PTI के नाम लेकर उसे रुपए की मांग की गई और डेट घंटे थाने में बिठाया गया बाद में 17.000 रुपए दिये गए जिसके बाद जैप्रकास रात्रे को छोड़ा गया आरक्षक की वसूली के मामले आने के बाद सक्ती SGOP तसलिम आरिप ने कहा की जांच के बाद कारवाई की जाएगी आपको बता दें सक्ती थाने में वसूली का या पहला मामला नहीं है इससे पहले भी कई मामले आ चुके हैं वसूली बाज पुलिस कर्मियों पर सक्ती से कारवाई नहीं होने और उत्त के अधिकारियों के सरक्षण मिलने से वसूली बाज पुलिस कर्मियों के होसले बढ़ जाते हैं अब देखना होगी इस मामले में पुलिस के आला अधिकारी क्या कारवाई करते हैं पर तिवेतन वरिष्ट कार्याले को बेजी जाएगी, पुलिस व्युहाग में इस परकार के कदाचरण और भरस्टाचार्था कोई जगा नहीं है, और संबंदित दोसिक रमचारी की प्रूद कारवाही की जाएगी.